तो मोशन चैप्टर मोशन चैप्टर आज पहली बार नहीं पढ़ रहे हो आप लोग, पहले भी थोड़ा बहुत पढ़ चुके हो सेवेंथ एट्थ में, है ना? तो मैं बस आप लोग से ये पूछना चाहता हूँ व्हाट इज मोशन बैठे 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 बैठे। What is motion motion word जानते हो ना? यूज किए हो? अब जो वर्ड आप यूज किए हो उसी के बारे में पूछ रहा हूँ कि क्या होता है मोशन। हाँ बताओ, व्हाट इज मोशन?
टाइम के हिसाब से पोजीशन चेंज होता है, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट
सिर्फ टाइम के हिसाब से।
चेंजिंग ऑफ पोजीशन।
हाँ, चेंज इन पोजीशन सिर्फ टाइम के हिसाब से। करेक्ट है, इतना करेक्ट है, लेकिन एक और रेफरेंस है। एक तो समय है रेफरेंस, ठीक है, कि समय के हिसाब से पोजीशन चेंज होनी चाहिए। अब पोजीशन चेंज हुई आप कैसे बताओगे? तो एक और चीज होता है रेफरेंस पॉइंट, आप किसके रेस्पेक्ट में देख रहे हैं। बात समझ में आई? अब जैसे मान लो फैन चल रहा है, अब फैन की पंखड़ी में ये कीड़ा चिपक के बैठा है, तो आपके लिए वो पंखा का ब्लेड मोशन में है, लेकिन उस कीड़े के लिए तो पंखा का ब्लेड मोशन में नहीं है, उसके लिए तो उससे टच है ना वो हमेशा। जैसे अपने लिए ये दीवार जो है ये रेस्ट पे है, लेकिन जो बाहर से कोई देखेगा उसके लिए तो चल रहा है, उसके लिए अपन भी चल रहे हैं, दीवार भी चल रही है, यस और नो? तो कंटिन्यूअसली चेंज कर रही है पोजीशन, इसके लिए अपन को एक डिफाइन करना पड़ेगा कि आप किसके रेस्पेक्ट में देख रहे हो। जिसके रेस्पेक्ट में आप टुकुर टुकुर मोशन को देख रहे हो उसको बोलते हैं रेफरेंस पॉइंट। क्या बोलते हैं? रेफरेंस पॉइंट या रेफरेंस फ्रेम। जैसे मान लो अगर मैं गाड़ी के अंदर बैठ करके बाहर किसी चीज को देख रहा हूं तो पूरी की पूरी गाड़ी क्या बन जाएगी? रेफरेंस फ्रेम, रेफरेंस फ्रेम। और जब मैं कोई कोऑर्डिनेट में कि x is equal to two में एक पार्टिकल खड़ा है, वहां से वो देख रहा है, तो वो पॉइंट। जनरली अपन किसी पॉइंट को बता रहे हैं तो रेफरेंस पॉइंट, और अगर कोई फ्रेम या कहीं और जगह से देख रहे हैं तो क्या बन जाएगा? रेफरेंस फ्रेम। तो अगर दो चीज हैं, ऑब्जेक्ट का पोजीशन तो चेंज होना चाहिए, मोशन के लिए क्या है, ऑब्जेक्ट का पोजीशन चेंज होना चाहिए, लेकिन दो कंडीशन है, एक तो समय के रेस्पेक्ट में, अगर आप टाइम डिफाइन नहीं करोगे तो आप मोशन डिफाइन कर ही नहीं सकते। समझ में आया? तो पहला है टाइम के हिसाब से और दूसरा क्या है, रेफरेंस फ्रेम या रेफरेंस पॉइंट। तो इन दोनों के हिसाब से, इन दोनों के रिस्पेक्ट में अगर पार्टिकल अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है तो आप क्या बोलोगे कि मोशन हो रहा है, अदरवाइज क्योंकि अगर आप बोलोगे सर ये बोर्ड, तो ये बोर्ड आपके लिए रेस्ट पे है, बाहर से जो देख रहा है उसके लिए रेस्ट पे नहीं है।
नहीं हो।
बात समझ में आई? तो हर चीज रिलेटिव है, किसी ना किसी के रिलेटिव में ही आप मोशन को बता सकते हैं, ठीक है। तो जैसे बारिश बारिश गिर रही है, ये सब क्वेश्चन खैर अभी नहीं करेंगे, सब अपन इलेवेंथ में आते हैं, है ना। वैसे जब मैं फाउंडेशन पढ़ाता था उस समय के हिसाब से पीपीटी बनी हुई है, रेन प्रॉब्लम और ये सब अपन बहुत सारे करते थे, है ना, बट अभी नहीं करेंगे अपन रेन प्रॉब्लम, ठीक है। देखो हर चीज रिलेटिव है। जब आप एक गाड़ी में बैठ के बहुत तेजी से कहीं पर जा रहे हो, देखो गाड़ी का बोनट रेस्ट पे दिख रहा है क्या?
ये बोनट रेस्ट पे दिख रहा है, वहीं का वहीं है गाड़ी का बोनट, और पूरा रोड चलते हुए दिख रहा है इधर उधर, ये सब नो। तो हर चीज रिलेटिव है। जब आप गाड़ी के अंदर बैठ गए तो आपके लिए पूरी गाड़ी क्या हो गई, रेस्ट। आप मान के चलो आप गाड़ी में बैठे हो और गाड़ी का ऊपर का सीलिंग देखोगे तो वो तो आपको रेस्ट पे दिखेगा, बट आपको मालूम है कि आप गाड़ी के साथ तेजी से आगे जा रहे हो, ये सब नो। और आपको सारी रोड, आप अगर खिड़की से, से बाहर निकालोगे गाड़ी से तो आपको रोड एकदम तेजी से पीछे जाते हुए दिखेगी, है ना। और आपकी गाड़ी का वो जो बोनट है और बाकी साइड का गेट है वो एकदम रेस्ट पे दिखेगा। तो दुनिया में अपन जो भी मोशन की बात करते हैं वो हमेशा कैसी बात करते हैं, रिलेटिव। रिलेटिव मतलब हमेशा किसी ना किसी के रेस्पेक्ट में, और जिसके रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं उसी को अपन क्या बोलते हैं, रेफरेंस फ्रेम या फिर रेफरेंस पॉइंट, ठीक है। तो मोशन या रेस्ट डिफाइन करने के लिए दो चीजें डिफाइन करनी जरूरी है, एक तो समय और एक रेफरेंस फ्रेम या रेफरेंस पॉइंट। बात समझ में आ गई? तो इसी हिसाब से अपन मोशन की डेफिनेशन पढ़ाते हैं। क्लासरूम कोचिंग, अच्छा ये पहले का बना हुआ है, ये सब पहले का बना हुआ है, इस साल का तो अभी बताया हूँ क्या मैं। चलो मोशन पे आ जाते हैं, है ना। मोशन का बैकग्राउंड, अब क्या क्या पढ़ेंगे इस पूरे चैप्टर में। तो मित्रों पहले तो अपन इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे जो मैंने थोड़ा बहुत आपको दे दिया। टाइप्स ऑफ मोशन, कितने टाइप के मोशंस हैं वो सारी चीज पढ़ेंगे। सारे के सारे टर्म्स मोशन को डिफाइन करने के लिए, distance, displacement, speed, velocity, acceleration, ये जितने भी टर्म्स हैं जो एक इक्वेशन को, मोशन को डिफाइन करते हैं, है ना। अगर कोई भी मोशन हो रही है तो आपने बोला पोजीशन चेंज हो रहा है, अब जो पोजीशन चेंज हो रही है उसके लिए अपन दो चीजें डिफाइन करते हैं, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। फिर कोई चीज धीरे चल रही है या तेज चल रही है उसके लिए स्पीड और वेलोसिटी। फिर अगर स्पीड भी चेंज हो रही है तो किस रेट से चेंज हो रही है उसके लिए एक्सेलरेशन। अभी डिटेल में बात करेंगे सबके बारे में, तो सारे के सारे टर्म्स डिफाइन करेंगे। फिर equation of motion सिर्फ किसके लिए, अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है उसके लिए। क्या होता है ये सब बताऊँगा अभी, है ना। अगर आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट है गाड़ी का तो अपन उसके लिए क्या डिफाइन करेंगे, equation of motion, ठीक है। Body falling freely under gravity, ये अभी अपन हटा देंगे, एक आध क्वेश्चन करेंगे, ज्यादा नहीं करेंगे इसमें, है ना, आ, आ, बाद में करेंगे, मतलब जब आपका ग्रेविटेशन आप पढ़ लोगे ना उसमें है इसके क्वेश्चंस, बट हाँ सेम है, मतलब अभी इसमें जो आप इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ोगे और मोशन अंडर ग्रेविटी दोनों में सेम कॉन्सेप्ट लगता है, सेम फॉर्मूले लगते हैं, बस थोड़ा सा नाम चेंज हो जाता है और कुछ भी नहीं है। तो इसको अपन अभी भी कर सकते हैं या आप बोलोगे तो ग्रेविटेशन में भी कर सकते हैं, जैसा आप बोलोगे। ग्रेविटेशन चैप्टर है ना आपका थर्ड चैप्टर, इसके बाद force and laws of motion है, और उसके बाद कौन सा चैप्टर है, ग्रेविटेशन, है ना। उसके बाद वर्क पावर एनर्जी, फिर साउंड। पाँच चैप्टर हैं आपके फिजिक्स में, ठीक है। टोटल पाँच चैप्टर हैं आपके फिजिक्स में। पहला चैप्टर ये मोशन जो अपन अभी पढ़ रहे हैं, इसके बाद है आपका force and laws of motion, third है ग्रेविटेशन, फिर है वर्क पावर एनर्जी, और फिर उसके बाद है साउंड, ठीक है। नई बुक में कम हो गए क्या कि उतने ही है पूरे? हाँ, मोशन, फोर्स, ग्रेविटेशन, वर्क और साउंड, वही है ना पूरे। हाँ, तो ये पाँचों चैप्टर हैं। तुम्हारे में हीट अलग हो गया है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, ये तो मैं तुमको लिंक भेजूँगा, तुमको लेक्चर देखना है। लॉस ऑफ मोशन अभी अपन पढ़ेंगे, है ना।
मोशन इन वन डायमेंशन ये तुम्हारा इसमें आ जाएगा। अभी जो अपन पढ़ रहे हैं ये हो जाएगा। फ्लूइड ये भी अपन पढ़ेंगे, ये भी अपन पढ़ेंगे, बस ये सिक्स चैप्टर नहीं पढ़ेंगे, ये टेंथ वाला है, टेंथ वाला मैं भेज दूंगा तुमको। प्रोपागेशन ऑफ साउंड भी थोड़ा बहुत अपन पढ़ेंगे, ठीक है।
ये आप ही लिखे हो।
अच्छा ये मेरा ही लिखा हुआ है क्या?
हाँ ये दो चैप्टर आपका लिखा
हाँ ये ये देखो, ये तीन चैप्टर टेंथ में है, टेंथ वालों से पूछते रहोगे जब भी टेंथ में ये तीन चैप्टर होगा तुम्हारी जिम्मेदारी है बैठना, लास्ट में मत बोलना सर ये नहीं कराए, है ना।
ठीक है।
ये, ये और ये,
ठीक है।
तो तुम तो बैठे नहीं रहे हो, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट तो चल रहा है टेंथ में,
तो वो तो बाद में भी आएगा ना।
बाद में कब आएगा? अभी स्टार्ट हो तो गया फाइनल वाला, ठीक है। चलो फिर है various graphs related to the motion, बहुत इंपॉर्टेंट है ग्राफ, है ना। ग्राफ पढ़ने के बाद अपन सर्कुलर मोशन पढ़ेंगे, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस करेंगे, एप्लीकेशंस बेस्ड ऑन क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स करेंगे अपन, और इसके साथ पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो स्टार्ट करें चैप्टर, अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, चैप्टर स्टार्ट करें। हाँ, आगे बढ़ने से पहले दो तीन बातें ध्यान रखना। नोट्स प्रॉपर बनाने हैं, थ्योरी जो भी लिखवा रहा हूं प्रॉपर आपकी होनी चाहिए। कॉपी कौन कौन सी बनानी है मैंने बता दी तुम लोगों को, है ना। आपकी फिजिक्स और केमिस्ट्री की और बायो ऐड कर लो, मान लो बायो के अपन साथ में यहीं पर लेक्चर्स देखेंगे किसी के, है ना। तो नोट्स प्रॉपर जो थ्योरी है पूरी एक कॉपी में होनी चाहिए, उसमें कोई गोदा गादी इधर उधर कुछ नहीं। कुछ गलत हो गया तो एक लाइन से काट के अच्छे से साफ सुथरा, और हैंडराइटिंग सुधार लो, नहीं तो मैं पीट दूंगा तुमको, मैं बता दे रहा हूँ, है ना। और अच्छे से बनानी है। और बाकी जो भी क्वेश्चंस मैं यहाँ न्यूमेरिकल दूंगा या आप घर का न्यूमेरिकल करोगे, एक्सरसाइज सॉल्व करोगे, वो सब अलग कॉपी में, ठीक है। तो थ्योरी कॉपी जो है वो आपको पतली बनानी है। दूसरा होमवर्क करके आना है, पनिशमेंट मिलेगी उठ, उठक बैठक वाली, फिर एकदम मस्त अच्छे से एक्सरसाइज होगी आप लोगों की, है ना। घर में तो एक्सरसाइज करते नहीं हो तो यहीं पर एक्सरसाइज हो जाएगी, बीस तीस बार उठक बैठक होगा हर एक क्वेश्चन के लिए जो नहीं करके आओगे। चलो इसके बाद मैं आपको बता दूं कि अगर आप ये ऑनलाइन भी मैं इसको आज लेक्चर को डाल दूंगा, क्योंकि आज बहुत सारे लोग एब्सेंट है तो वो लोग देख लेंगे इस लेक्चर को, है ना। और प्लस और भी अगर कोई है तो शेयर करूंगा। हंड्रेड परसेंट सिलेबस कंप्लीट होगा, maths plus physics plus chemistry online वालों के लिए, ऑफलाइन वालों के लिए बायो भी रहेगा, ठीक है, है ना। ऑफलाइन वालों के लिए बायो भी रहेगा। एंड आईसीएसई का मैं अभी वादा नहीं कर रहा हूं, मैं वादा कर रहा हूं CG और cbse, ठीक है। हाँ, मैथ्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री। हाँ, फिजिक्स और मैथ्स आईसीएसई का भी जो भी डाउट है या जो भी है वो आप पूछ सकते हो, है ना। आईसीएसई का पूरा बताया जाएगा। केमिस्ट्री का जो कॉमन होगा वो पहले पढ़ाया जाएगा, बचा कुचा मैं देख लूंगा अगर हो पाएगा तो, ठीक है। चलो अब ये हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपका मैथ्स का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का बिफोर फर्स्ट ऑफ जनवरी दो हज़ार पच्चीस खत्म होगा किसी भी हाल में। कब खत्म होगा? बिफोर फर्स्ट ऑफ जनवरी दो हज़ार पच्चीस, मतलब ये साल के दिसंबर एंड से पहले hundred percent maths, hundred percent physics, hundred percent chemistry आपका कंप्लीट होगा ऑनलाइन के साथ, रिकॉर्डिंग के साथ। ये भाई साहब लेट आ रहे हैं अभी, लेट क्यों? बैठो जल्दी से आओ, जल्दी से बैठो।
चलो अंदर चलो अंदर चलो। बैठो। ग्लोबल से चलो इधर देखो। Maths plus physics plus chemistry first of January 2025 से पहले कंप्लीट किया जाएगा। ऑनलाइन और ऑफलाइन बोथ, मतलब जो ऑफलाइन चल रहा है वही अपना ऑनलाइन भी होगा या रिकॉर्डेड, किसी दिन का रिकॉर्डेड। जैसे आज का लाइव नहीं चल रहा है तो आज का ये रिकॉर्डेड जाएगा। ओके चलो दूसरी बात, ये पूरा ऑनलाइन की फीस इसकी जो रहेगी वो रहेगी जीरो, है ना? ऑनलाइन की जीरो मतलब hundred percent free, hundred percent syllabus, hundred percent free. तो ऑनलाइन तो बेस्ट है, बस ऑनलाइन में क्या चाहिए, थोड़ा सा डिसिप्लिन कि रोज लाइव क्लास को उतना ही सीरियसली लें जितना ऑफलाइन। जैसे ऑफलाइन में बीच में मन किया तो उठ के बाहर, बाहर जा सकते हो, नहीं। वही अगर डिसिप्लिन आपके अंदर अगर है घर में कि भैया फोन को बैक बटन नहीं दबाना, चाहे कुछ हो जाए, कोई कुछ भी बोले सुनना भी नहीं है, है ना? मतलब बैठ गए, मतलब अपने आप को एक ये इमेजिन कर लो कि आप क्लास में बैठे हो, लाइव क्लास होगी, डाउट वाउट पूछ सकोगे, सब चीज होगा उसमें, है ना? तो इससे बेटर तो हो नहीं सकती पढ़ाई। अगर ऑनलाइन अगर आप घर बैठे ना, आने जाने का, आने जाने में कितना देर जाता है तुम लोगों का, है ना? आने जाने में टाइम वेस्ट होता है आप लोगों का सब चीज। तो इसलिए हंड्रेड परसेंट फ्री रहेगा और ये पूरा लास्ट तक फ्री रहेगा, पूरा फर्स्ट ऑफ जनवरी तक hundred percent maths physics chemistry. Offline वालों के लिए फीस बताया था क्या मैं, ग्रुप में भेजा था मैं, है ना? वन थाउजेंड रुपीज है पर मंथ, ठीक है। बस इस साल थोड़ा सा रूल में चेंज है कि आपको टू मंथ्स की एडवांस फीस पे करनी पड़ेगी, फिर दो महीने बाद फिर दो महीने की, इस टाइप से ये फीस का आपका सर्कुलर चलेगा। हर मंथ की जगह हमने दो मंथ कर दिया, क्योंकि हर महीने फिर आ, आ, बोल के मंगाओ, फीस का चेक करो, बहुत झंझट हो जाता है, इसलिए दो मंथ का कर दिया है, है ना। टोटल आपके कौन से महीने तक पढ़ाई चलेगी मैं आपको ये बता देता हूँ। जुलाई से अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, टिल दिसंबर सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। कितने महीने हुए? जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, छह महीने हुए, सिक्स मंथ। इसके बाद जनवरी और फरवरी, मार्च में क्लासेस नहीं चलेंगी, मैं पहले बता दे रहा हूं, ठीक है। हाँ, मार्च में अगर आपको कोई भी डाउट आता है, एग्जाम खत्म नहीं हुई है, एग्जाम चल रही है, तो आप डाउट लेकर के आ सकते हो, है ना, वो इंक्लूडेड नहीं रहेगा, मतलब वो उसका कोई चार्जेस नहीं है अगर मार्च में कोई भी डाउट या कुछ भी लेकर के आते हो तो। तो दिसंबर तक अपना है कि टारगेट कंप्लीट करना, और जब मैं ये आपका कंप्लीट कराऊंगा मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री, तब ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एसएसटी और बाकी सारी चीज को करते रहे घर में बैठ के, है ना। एसएसटी हो गया, इंग्लिश हिंदी हो गया, इसको इग्नोर नहीं करना है, इसको साथ साथ में लेके चलना है। एग्जाम में तो सारे का परसेंटेज जुड़ेगा, यस और नो, तो वो सबको आपको साथ साथ में लेके चलना है, ओके। और कोई प्रॉब्लम आएगी तो मैम है ही, है ना, एसएसटी अगर में कभी तो वीक में एक आध दिन आप जाके बैठ सकते हो उनकी भी क्लास, क्योंकि उनकी पांच बजे से रहेगी तो चार से पांच ही अटेंड करने के बाद पांच बजे उनकी क्लास में भी जाके बैठ गए, है ना, उसका कोई चार्ज नहीं लगेगा अलग से इसके बाद अगर आप उस क्लास में जाके बैठते हो तो, ठीक है। चलो, तो जनवरी फरवरी में क्या होगा? जनवरी फरवरी में रिवीजन होगा पहला तो, है ना? प्लस आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए जाएंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको प्रिंट आउट दूंगा और वो क्वेश्चंस आपको सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मतलब स्कूल वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं कि जो पेपर बनाया है वो बीस क्वेश्चन दे दिया, लो भाई पढ़ के चल जाओ। इंपॉर्टेंट मतलब अपन ओवरऑल पूरे चैप्टर को पढ़ के देखेंगे कि पांच नंबर के कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, चार नंबर के कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, और उस तरीके से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी करेंगे। बात समझ में आई पूरा की? और प्लस आपकी एग्जाम्स होंगी, कम से कम दो एग्जाम्स होंगी पर मंथ, है ना, मतलब हर एक संडे छोड़ के एक संडे आपकी एग्जाम होगी लास्ट के दो महीने, जनवरी और फरवरी, ताकि मार्च में आपकी एग्जाम तक आप रेडी हो जाए। मार्च में ही स्टार्ट होती है जनरली सबकी एग्जाम, कि पहले ही हो जाती है? हाँ, मार्च या अप्रैल, उससे पहले तो नहीं होती, फरवरी में तो एग्जाम स्टार्ट नहीं होती है, है ना, हो जाती है फरवरी में,
हाँ मार्च में रिजल्ट हो गया उसके बाद
कुछ ज्यादा जल्दी हो जाती है फिर तो, है ना। इसलिए मैंने फरवरी तक ही रखा है, क्योंकि कई लोगों की तो तुम की ग्लोबल में तो अप्रैल तक जाती है एग्जाम, है ना, ठीक है।
अप्रैल तक अप्रैल में हम लोग का नया सेक्शन हो गया उसके एग्जाम चालू हो गया पहला ही
हाँ, अप्रैल में तो नया सेशन सबके चालू हो ही जाते हैं, और मार्च फर्स्ट वीक, फरवरी के भी लास्ट वीक में ही स्टार्ट होती होती है तो एग्जाम्स, ठीक है। चलो, तो ये बात समझ में आ गई पूरी की पूरी है, है ना। और इसमें आपका ये भी है कि अगर आप अगर आप साल भर की वन टाइम फीस पेमेंट करते हैं तो ये दो मंथ आपके फ्री हो जाते हैं, सिर्फ आपको सिक्स मंथ का फी पे करना है, ठीक है। ऑफलाइन समझ गए। और बेस्ट तो है ऑनलाइन, अगर आपके अंदर डिसिप्लिन है तो बेस्ट क्या है, ऑनलाइन। लास्ट के दो महीने ऑफलाइन आ सकते हो, ये मेरा पर्सनल सजेशन है। I know उसमें मेरा ही लॉस है, लेकिन फिर भी मेरा पर्सनल सजेशन है कि अगर आपके अंदर डिसिप्लिन है, अगर इतना डिसिप्लिन हो कि एक घंटा रोज घर में ये सोच के बैठो कि अभी मैं क्लासरूम में हूं, समझ रहे हो, और लाइव क्लास को अटेंड कर रहे हो और डाउट पूछ रहे हो वहां पर जो भी आ रहा है, और एकदम रेगुलर, उस समय ना कोई कुछ भी बोले, आप क्लासरूम में हो, है ना, बोल दो कि मैं क्लास में हूं। अगर आपके अंदर बस इतनी सी डिसिप्लिन है, और डिसिप्लिन लाने के लिए ऐसा भी नहीं कि रिकॉर्डेड देखना है, रिकॉर्डेड में तो नहीं आ पाता है, अरे देख लेंगे ना, रिकॉर्डेड ही तो है, कभी भी देख लेंगे, और वो कभी नहीं देख पाते, है ना। तो बेटर क्या है, लाइव, जैसे ही लाइव चल रहा है लाइव देख पाओ। हाँ, लेकिन ये दो महीने लास्ट के बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, रिविजन्स होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, फिर उसके बाद एग्जाम्स होंगे, तो ये दो महीने तो भैया सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर अभी आप पूरा नहीं भी आ पाओगे ना, तो ये दो महीने तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जनवरी और फरवरी, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूरी तैयारी होगी, ठीक है। चलो, और अगर ऑनलाइन कर पाओगे तो हंड्रेड परसेंट फ्री रहेगा ये आपका लास्ट तक पूरा रिविजन अगर भी जो भी होगा वो भी पूरा आ, आपका लाइव ही जाएगा, है ना। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगा वो भी पूरा लाइव जाऊंगा। हाँ, बस एग्जाम जो होगी वो यहाँ पर आपको आके बैठ के देनी पड़ेगी जो भी है ना।
तो ऑनलाइन क्लास में यूट्यूब में वो आ यहाँ वो आपके गूगल
नहीं, यूट्यूब पर होंगी सारी पूरी, हंड्रेड परसेंट फ्री है, यूट्यूब पर होंगी क्लासेस हमेशा पूरी लास्ट तक, है ना।
तो आपका वो अकाउंट Dot co dot in वो dot
Edu Mansion website जो है ना, हाँ, तो उसमें मैं अगर जैसे बाद में मान लो रिवीजन लेक्चर्स डालता हूँ, कुछ इस टाइप से कोर्सेज बनाऊंगा, तो वो मैं सेल करूंगा उसके में, है ना। जैसे short note, super short notes, है ना, इंपॉर्टेंट मटेरियल, इस टाइप से अगर कोई है तो। बट तुम लोगों को ये सब चीज इसमें इंक्लूडेड मिलेगा। जो आपकी one thousand rupees per month की फीस है, तो जो शॉर्ट नोट्स अगर मैं डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूँ, जैसे लास्ट ईयर बुक डिस्ट्रीब्यूट किया था, इस साल फिर से वो बुक को और अपडेट करके और चीजें डाल करके उसमें क्वेश्चन वगैरह डाल के अपडेट करके बांटूंगा, तो वो सब इसमें इंक्लूडेड रहेगा, है ना। इसके अलावा अगर टी शर्ट आ जाती है तो पता, क्योंकि मैं दो महीना पहले से ऑर्डर दे रखा हूँ, अभी तक नहीं आई है। अगर टी शर्ट आ जाती है तो आपको लेनी पड़ेगी, हो सकता है वो टी शर्ट जितने में भी आएगी, दो सौ रुपए की आएगी तो दो सौ रुपए की, ढाई सौ रुपए की आएगी तो ढाई सौ रुपए की, दो सौ सत्तर की आएगी तो दो सौ सत्तर की, है ना। अब वो लोग अभी भेजेंगे, बिल भेजेंगे उसका, ठीक है, क्योंकि टी शर्ट कंपलसरी रहेगा एकदम पूरे क्लास के लिए, क्लास वन से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक एकदम कंपलसरी रहेगा हर दिन टी शर्ट। तो अगर आपको एक टी शर्ट में चलता है, दो टी शर्ट में चलता है, वो आप देख सकते हैं, है ना। चलो आगे बढ़े, तो आप अपन पहले चालू करते हैं, अब इतना देर तो इंट्रोडक्शन में लग गया, अब अपन चालू करते हैं मोशन चैप्टर। मोशन, रेस्ट और मोशन। मैंने बताया मोशन डिफाइन करने के लिए दो चीज डिफाइन करनी जरूरी है, क्या क्या? टाइम और टाइम और
टाइम ओवर।
टाइम और रेफरेंस पॉइंट या रेफरेंस फ्रेम।
टाइम और रेफरेंस।
भाई तुम अभी भूल गए तुरंत दो मिनट में, हाँ। कोई भी चीज चल रही है, ध्यान से सुनो, कोई भी चीज चल रही है या रुकी हुई है, इसको डिफाइन करने के लिए दो चीज चाहिए। एक तो समय, टाइम। अगर सोचो टाइम ही डिफाइन ना हो तो कैसे बताओगे कि ये यहां से यहां गया, किस समय की बात कर रहे हो? अगर टाइम ही ना चले, सोचो टाइम रुक जाए तो कुछ चीज का मोशन रेस्ट डिफाइन कर पाओगे? हर चीज तो टाइम से ही है ना, है ना, कि टी इक्वल टू इतने में यहाँ था, इतने देर में यहाँ आया, इतने देर में यहाँ आया, ये और नो। टाइम के साथ साथ ही आप मोशन डिफाइन कर सकते हो। और दूसरा है रेफरेंस फ्रेम या रेफरेंस पॉइंट, कि मतलब आप कहां से टुकुर टुकुर मोशन को देख रहे हो। अगर आप ट्रेन में बैठ के कुछ मोशन को देख रहे हो तो ट्रेन क्या बन जाएगा, रेफरेंस फ्रेम, है ना। जैसे मैं यहाँ अर्थ से देख रहा हूं तो अर्थ पूरा का पूरा क्या हो गया, रेफरेंस फ्रेम। तो आप किस चीज से मोशन को देख रहे हो वो हो गया आपका रेफरेंस फ्रेम या रेफरेंस पॉइंट। तो देखो अब आपको क्या बोला है, when a body does not change its position, अपनी पोजीशन को चेंज नहीं कर रहा है विथ टाइम एंड, छूट गया यहां पर, and with respect to reference frame, we can say that the body is at rest. दो चीज के रिस्पेक्ट में, एक तो टाइम के रिस्पेक्ट में और एक रेफरेंस फ्रेम। अगर इन दोनों के रिस्पेक्ट में अगर ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर रहा तो आप क्या बोलोगे, रेस्ट। क्या बोलोगे? और अगर इन्हीं दोनों के, when a body changes its position with time and with respect to any reference point, यहां दिया हूं वहां टाइप करना भूल गया मैं, क्या बात है, is said to be in motion. अगर रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में और टाइम, इन दोनों के रेस्पेक्ट में अगर ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है तो अपन उसको क्या बोलेंगे? मोशन। जल्दी से लिखो, नोट्स बनाओ। कल से एक पतली कॉपी बनानी है, ठीक है? फिजिक्स और केमिस्ट्री के नोट्स की खाली थ्योरी लिखने की, डेरिवेशन, डेफिनेशन, ये सब लिखने के लिए एक पतली कॉपी, इतनी पतली कॉपी चलेगी, है ना? और नोट्स कॉपी में अगर मेरे को कुछ और मिल गया, सोचे रहना फिर, है ना? मैं बहुत सीरियस हूं इस साल, नोट्स, होमवर्क, इंप्रूवमेंट चाहिए, अलग से देख के लगना चाहिए, Edu Mansion के बच्चे हैं, होगा ऐसा? और इस साल तुम लोगों को जिम जाने की जरूरत नहीं है, अगर कोई जाते हो तो मैं यहीं पर तुम लोगों की पूरी एक्सरसाइज करा दूंगा। होमवर्क मत करके आओ, सौ सौ बार उठक बैठक। ये भाई साहब कौन है? आवाज तो आ रही है ना? हाँ, हेलो हेलो, माइक टेस्टिंग। आज दस तारीख है, आज से स्टार्ट हो गया। अब कोई भी आएंगे तो उनको रिकॉर्डेड देखना पड़ेगा, बता देना अपने सारे क्लास में, बता देना कि एकदम क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, रेगुलर चलेंगी, दिसंबर तक कंप्लीट होंगी, पूरी पूरा थ्योरी कंप्लीट हो जाएगा, मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री, है ना? तो अब अगर कोई लेट, जितना लेट करेंगे उनको उतना लेक्चर्स वीडियो देखना पड़ेगा। मैं वापस से रिपीट नहीं करूंगा अब, क्योंकि स्कूल चालू हुए भी तुम्हारे कम से कम बीस दिन हो गए, अब पंद्रह दिन हो गए, है कि नहीं? पच्चीस तारीख से स्कूल चालू हुए थे, छब्बीस तारीख से पंद्रह दिन हो गए।
और चालू होते ही दो तीन में एग्जाम चालू हो गया।
उस दिन यहाँ पर बोर्ड में कौन गोदा था पेन से?
हाँ, वो एक उसमें इच्छा मैम थी ना, वो मैं हम लोग को बता रही थी बोर्ड से ही, तो गलती से वो मेरा पेन ले ली थी।
हाँ, अच्छा ठीक है, कोई बच्चा थोड़ी किया था, बड़ी मुश्किल से मिटाया हूं मैं उसको।
हम लोग के सामने तो वो हम लोग के सामने तो वो की थी और उसके बाद फिर किया होगा फिर वो नहीं पता हम लोग को।
हो गया, लिख लिए? आगे कितना देर लिख रहे हो, याद हो गया? If body changes its position with respect to time and with respect to reference frame, then it is said to be in motion. Simple, अगर ऑब्जेक्ट अपनी जगह चेंज कर रहा है समय के रेस्पेक्ट में और रेफरेंस फ्रेम के रेस्पेक्ट में, तो अपन उसको क्या बोलेंगे? मोशन, अदरवाइज रेस्ट। बात समझ में आई? समझ में आया? चलो, और थोड़ी स्पीड बढ़ाएंगे लेकिन हैंडराइटिंग के साथ, ऐसा नहीं कि हैंडराइटिंग एकदम।
चलो आगे। A point or some stationary object with respect to which a body continuously changes its position in the state of motion is known as origin or reference point. Reference point क्या है? इसको आसान भाषा में बोलूं तो एक ऐसा पॉइंट या एक ऐसा फ्रेम जहां से आप टुकुर टुकुर मोशन को देख रहे हो, उसको क्या बोलेंगे? रेफरेंस फ्रेम या रेफरेंस पॉइंट। तो एक ऐसा फ्रेम या एक ऐसा पॉइंट जहां से आप मोशन को ऑब्जर्व कर रहे हो, जहां से ऑब्जेक्ट कंटिन्यूअसली अपनी पोजीशन चेंज हो रहा है या आप मोशन को ऑब्जर्व कर रहे हो, उसको क्या बोलेंगे अपन? रेफरेंस पॉइंट, है ना। देखो note, sometimes when the speed of, of, of object is very slow, it becomes difficult to uh, observe its movement immediately. अच्छा, कई ऐसी घड़ी भी होती है जिसमें मतलब बहुत स्लो कांटा चलता है और ऐसे टिक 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 नहीं होती, ऐसे धीरे धीरे चलती है। तो अगर आप एक बार एक, एक झलक में देखोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा घड़ी चल रही है कि रुकी हुई है, है ना। थोड़ी देर तक देखोगे तो हाँ यहाँ से यहाँ आ गया, मतलब चल रहा है। या घड़ी में आप अगर वो आर वाला कांटा को देखोगे, अरे जो आर्स बताता है ना वो वाले आर आ, आ, अगर कांटे को देखोगे, हैंड को देखोगे तो आपको चलता हुआ दिखेगा, लेकिन वो चल रहा है एकदम धीरे। अभी यहाँ है, आधा घंटा बाद ऐसा रहेगा, एक घंटे बाद ऐसा रहेगा, है ना। तो चल रहा है, लेकिन वो इतना धीरे चल रहा है कि आप उसको तुरंत देख के मोशन उसका बता नहीं सकते कि वो मोशन में है कि रेस्ट में। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? समय बढ़ाना पड़ेगा। समय का अंतराल क्या करना पड़ेगा? बढ़ाना, कि एक घंटे में देखें, हाँ यहाँ था, यहाँ आ गया, एक घंटे में यहाँ चल रहा है, है ना। तो ऐसे वही बोला गया कि सम टाइम कई बार क्या होता है, स्पीड इतनी स्लो होती है, इतनी कम होती है कि बहुत डिफिकल्ट हो जाता है इस चीज को बताना कि ऑब्जेक्ट जो है वो मूव कर रहा है या नहीं कर रहा है। जैसे सिंपल घड़ी का आर वाला जो हैंड है वो इतना धीरे चलता है, उसको देखते रहोगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि वो चल रहा है। वो पूरे यहाँ से यहाँ आ जाएगा लेकिन आपको पता ही नहीं चलेगा कि वो चल रहा है, घूरते रहोगे तब भी, है ना। तो वही है। चलो इसको नोट डाउन करने की आवश्यकता नहीं है, वैसे मैंने नोट लिखा है, है ना। इसको आपको बस ध्यान रखना है कि कई बार मोशन को इमीडिएटली डिटेक्ट नहीं कर सकते। इमीडिएटली मतलब तुरंत, उसके लिए क्या चाहिए? समय, कि हाँ पहले यहां था, अब आधा घंटे बाद यहां है, तो मोशन हुआ होगा। चलो अब आता है scalar and vector quantity. Heading डालो जल्दी से, तुम हैंडराइटिंग सुधार लो और एक कॉपी अच्छी सी बना लो, मैं बता दे रहा हूं, मैं मैं पीट दूंगा, मैं बता दे रहा हूं एकदम।
बनाएंगे अभी ये
और हैंडराइटिंग सुधार लो। कब सुधारोगे अब? हाँ कल से रोज एक पेज मेरे को एकदम सुंदर हैंडराइटिंग में कुछ लिख के दिखाओगे आप, ठीक है। चलो scalar and vector quantity, heading डालो जल्दी से, बस हेडिंग डाल के रख दो, बस लाइन खींच दो हेडिंग डाल के, बस। हाँ सुनो इधर अब देखो, क्वांटिटी को अपन डिवाइड करते हैं बेस, बेसिकली दो में, स्केलर और वेक्टर। और भी क्वांटिटी में करते हैं लेकिन अभी रहने दो, है ना, अभी आपके लिए खाली दो ही है, स्केलर और वेक्टर। जैसे मैं अगर मैं क्वांटिटी की बात करूं मास, किसकी बात करूं कि भैया इसका मास है हंड्रेड ग्राम, मान लो लगभग मैं बोल रहा हूं, इसका मास है तो मैंने यहाँ पर क्या बताया?
हाँ।
हंड्रेड ग्राम। ठीक है? तो अगर मैं बोलूँगा कि इसका मास कितना है तो कितने का आंसर क्या आएगा? हंड्रेड ग्राम। अगर मैं बोलूँ कहाँ है तो ये कोई सेंस बन रहा है? हेलो? हाँ। अगर मैं बोलूँ कि इसका मास कहाँ है, कोई सेंस बन रहा है इस बात का? कोई सेंस है इस बात का कि इसका मास कहाँ है, तो कोई सेंस बन रहा है? आप बोलोगे सर मास कहाँ है क्या, वो तो बस उसके अंदर है जो है मास, कोई ऐसा थोड़ी कि इस डायरेक्शन में दस ग्राम, इस डायरेक्शन में बीस ग्राम, इस डायरेक्शन में पचास ग्राम, ऐसा है क्या? नहीं, इस ऑब्जेक्ट का जो मास है वो क्या है? फिक्स्ड, चाहे वो कोई भी डायरेक्शन में आप देखो, मास तो मास होता है। तो ऐसी क्वांटिटी जिसमें सिर्फ क्या पूछा जाए, कितना, क्या पूछा जाए, कितना, कहां ना पूछा जाए, सिर्फ क्या पूछा जाए, कितना। तो ऐसे क्वांटिटी को अपन क्या बोलेंगे? स्केलर क्वांटिटी। ठीक है, तो ऐसे क्वांटिटी को अपन क्या बोलेंगे? स्केलर क्वांटिटी, जिसमें सिर्फ क्या पूछा जाए, क्या पूछा जाए, सिर्फ कितना से मतलब हो, वो क्या है? Scalar quantity. बट मैं बोलूं मैंने इस ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाया दस न्यूटन, बताओ कहां चलेगा? तो डायरेक्शन की भी जरूरत है, आपने फोर्स कहां लगाया, मैं इधर फोर्स लगाऊंगा तो इधर चलेगा, उधर फोर्स लगाऊंगा तो उधर चलेगा। अब यहां डायरेक्शन की जरूरत है, कितना और कहां। आपने दस न्यूटन का कितना, कितने का जो आंसर है उसको बोलते हैं मैग्नीट्यूड। क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? कितने का जो आंसर है उसको क्या बोलेंगे? मैग्नीट्यूड। और कहां का जो आंसर है उसको क्या बोलेंगे? डायरेक्शन, है ना। तो जिन क्वांटिटी के पास सिर्फ मैग्नीट्यूड हो, कितना, उनको बोलेंगे अपन स्केलर क्वांटिटी। देखो कितना राइस कितना है, सौ ग्राम, बीस ग्राम, समझ रहे हो, एक किलो, दो किलो, कितना है। तो खाली कितना सवाल आए, मैग्नीट्यूड, जब सिर्फ और सिर्फ क्या हो, मैग्नीट्यूड, तब उसको क्या बोलेंगे? स्केलर क्वांटिटी। और जब दोनों चीज हो, कितना और कहां, जैसे फोर्स लग रहा है कितना, दस न्यूटन का, कहां, राइट में, ईस्ट में, वेस्ट में, नॉर्थ में, समझ रहे हो। तो कितना भी और कहां भी, डायरेक्शन भी और मैग्नीट्यूड भी। तो देखो इसमें कितना, तो कितने का जो आंसर होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? मैग्नीट्यूड। और जिसके पास ओनली मैग्नीट्यूड होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? स्केलर क्वांटिटी। और जिनके पास मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होता है उनको अपन क्या बोलते हैं? वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, याद रहेगा, है ना, फटाक से लिखो। Quantities having only magnitude is scalar, whereas quantity having both magnitude and direction is vector.
आ जाओ बैठो, नाइन्थ पढ़ो थोड़ा देर, दस मिनट। कल से चार बजे आ जाना ना, तभी तो लाइन से मैं पूरी क्लास शेड्यूल कर दूंगा नाइन टेंथ यूट्यूब में, है ना। नाइन टेंथ इलेवेंथ तो नहीं चालू कर रहा हूँ, फाइनल हो गया ट्वेल्थ। चार क्लास बहुत हो जाएगा मेरे लिए, मैं नहीं कर पाऊंगा चार क्लास बैक टू बैक। अच्छा ट्वेल्थ का मैसेज भी तो डालना है, ट्वेल्थ की क्लास का अभी तक एक बार भी डाला ही नहीं हूँ ग्रुप में मैं मैसेज नहीं डाला हूँ ना ट्वेल्थ के ग्रुप का मैसेज, किसी भी ग्रुप में नहीं डाला हूँ ना ट्वेल्थ का। टाइमिंग सिक्स टू सेवन लिख लिए? क्या लिखे? Quantities having only magnitude is scalar quantity, whereas quantity having both magnitude and direction is vector quantity. लिख लिए ये? किसे मैं ऐसा छाप दी जैसा मैं बनाया हूं, स्टेटमेंट में लिखे हो ना? हाँ हाँ, चलो आगे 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 चलो इधर देखो, ठीक है? जिनके जी ऐसी क्वांटिटी जिसमें सिर्फ़ पूछना पड़े कितना, वो स्केलर, जिसमें पूछना पड़े कितना और कहाँ, वो वेक्टर। तो आगे बढ़ते हैं अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। ये जो क्वांटिटी है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट, रुक जाओ भैया, पहले मैं जब मैं बोलूँगा लिखने तब लिखना है, ओके? चलो लिख लो, हेडिंग लिख लो, डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट हेडिंग लिख लो, क्योंकि तुम लोगों को बहुत हड़बड़ी होती है हेडिंग लिखने की पहले, तो लिख लो डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। देखो आज सिर्फ़ 31 मिनट की क्लास हो पाई है, पाँच मिनट की और होगी, मतलब 36 तक की हो पाएगी, 31 हुए हैं। कल से मैं चाहता हूँ कम से कम 55 मिनट की क्लास रिकॉर्ड हो, ठीक है, मिनिमम। और 31 मिनट में भी 5 मिनट तो खाली डिटेल्स हुए हैं कोर्स के, है ना। चलो, क्योंकि अपन को कंप्लीट करना ही है, है ना। अपन और टारगेट करेंगे कि दिसंबर स्टार्टिंग तक ही करें, तब जाके वो दिसंबर एंड तक होगा, है ना। क्योंकि देखो स्कूल से आगे बढ़ना इसलिए ज़रूरी है, नहीं तो फिर तुम लोग एक सर हमारी एग्ज़ाम है, चार दिन गायब, पाँच दिन गायब, वो काम ना हो। तो यहाँ पर आपका चल ही रहा है पढ़ाई और एसएसटी और सब चीज आप घर में करते रहो डे टू डे, तो अलग से एक एग्ज़ाम के लिए आपको छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, एक घंटे की तो कोचिंग है, समझ रहे हो। तो कोई भी एग्ज़ाम हो स्कूल की कोई सी भी, तो उसके लिए आपको प्रेशर होने की ज़रूरत नहीं है, है ना, बिल्कुल भी। क्लियर है? चलो अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। अब आपने क्या बोला, मोशन क्या है? अगर ऑब्जेक्ट अपनी जगह चेंज कर रहा है, अगर अपनी जगह चेंज किया तो कितनी किया, है ना, कितनी किया। अब इसको नापने के लिए दोनों क्वांटिटी है, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। आप बोलोगे सर सेम चीज को नापने के लिए दो अलग अलग क्वांटिटी, तो एक में अपन सिर्फ़ बात करेंगे कि कितनी चेंज किया और एक में क्या बात करेंगे, कितनी और कहाँ चेंज किया। तो जब अपन बात करेंगे कि जगह तो चेंज किया लेकिन कितनी किया, तो उसको अपन खाली क्या बोलेंगे, डिस्टेंस। बात समझ में आई? डायरेक्शन से मतलब नहीं है, कहीं भी किया हो, अपन को क्या मतलब है, टोटल कितनी जगह चेंज किया, कितनी दूरी की जगह चेंज किया, वो अपन क्या बोलेंगे उसको, डिस्टेंस। लेकिन मैं बोलूं particular east direction, sorry east direction में कितनी पोजीशन चेंज किया, तो वो क्या बन जाएगा, डिस्प्लेसमेंट। ये है ना ईस्ट, हाँ ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, हाँ ठीक है। हाँ तो अगर मैं पर्टिकुलर डायरेक्शन बोलूं, चाहे ईस्ट बोलूं, वेस्ट बोलूं, नॉर्थ बोलूं, राइट बोलूं, लेफ़्ट बोलूं, अप बोलूं, डाउन बोलूं, कोई भी डायरेक्शन बोलूं, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जब अपन बात करेंगे कि उस डायरेक्शन में कितना ट्रैवल किया, तो अपन उस मतलब क्या करेंगे, क्या निकाल रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट। बात समझ में आई? दोनों दूरी बताते हैं, डिस्टेंस भी दूरी बताता है, डिस्प्लेसमेंट भी दूरी बताता है। बस डिस्टेंस जब आप निकालते हो तब आप डायरेक्शन नहीं देखते, कहीं पर भी घुमाओ, टोटल कितना चला। बात समझ में आई? और डिस्प्लेसमेंट में अपन क्या देखते हैं, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में कितना चला, बस ये अंतर है। Is that clear? क्या बताते हैं डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट?
अरे अभी तो बोला
सर डिस्प्लेसमेंट सर डिस्प्लेसमेंट बताते हैं कहाँ और कितना चला और डिस्टेंस में कितना।
डिस्टेंस में कहीं भी चला हो, बस कितना चला, और डिस्प्लेसमेंट में कितना और कहाँ चला, दो चीज होंगी, है ना, ठीक है। तो अब देखो, अब अभी मैंने बताया था जिसमें सिर्फ एक ही चीज पूछना पड़े कितना, वो क्या होता है? स्केलर। तो आपको तुरंत समझ में आ रहा है कि डिस्टेंस कैसा क्वांटिटी है, कैसा क्वांटिटी है, और डिस्प्लेसमेंट कैसा क्वांटिटी है, कैसा क्वांटिटी है, ठीक है। तो डिस्टेंस जो है वो आपका स्केलर क्वांटिटी, डिस्प्लेसमेंट जो है वो आपका वेक्टर क्वांटिटी, और दोनों क्या बताते हैं? दूरी। दोनों क्या बता रहे हैं?
दूरी।
बात समझ में आई? दोनों डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों दूरी बता रहे हैं, बस डिस्टेंस स्केलर है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है। बात समझ में आई, है ना? आगे बढ़ते हैं। अभी ये लिखने का है, वो तो हेडिंग डाल रखे हो डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट, अब ये लिखने का है। आ जाओ, आ जाओ, बैठो बैठो जल्दी जल्दी। अब ये लिखने का, देखो क्या क्या लिखने का, इधर देखो डिफाइन करते हैं अपन। अब मान लो वही ये जो बना हुआ था, क्यों मान लो यहाँ बना हुआ था पाउंड, है ना, क्या मैं ड्राइंग बना रहा था, घर से आप जा रहे हो स्कूल आपके, ठीक है, तो आप एकदम ऐसे स्ट्रेट लाइन में जाते हो क्या कि घर से निकले स्कूल तक बस मोड़ना ही नहीं है हैंडल कहीं, एकदम स्ट्रेट ऐसे जाते हो क्या? नहीं, घूम फिर के जा रहे हो कहीं ना कहीं से राइट लिए लेफ्ट लिए, है ना। अब इतना बड़ा तो शहर भी नहीं है कि पचास तो राइट लेफ्ट लोगे, है ना, टोटल एक दो टर्न में तो पहुँच जाते होगे। चलो, तो अब ये जो आपने एक्चुअल में रास्ता ट्रैवल किया, इसकी कुछ दूरी होगी पूरी यहाँ से कुछ किलोमीटर में, ये ये पूरी लेंथ, ये पूरी लेंथ, ये जो आपने ट्रैवल किया ये लेंथ होगी, ये जो लेंथ है इसको क्या बोलेंगे? Distance.
Distance.
Actual path travelled by object. What is distance? अभी मैं बोला तुरंत,
Actual part travel by.
हाँ, by object, actual path travelled by object. What is distance? आ जाओ आ जाओ, जल्दी बैठो जल्दी बैठो जल्दी बैठो। हाँ, what is this, what is distance? Actual path travelled by object. What is distance? हाँ, तो इतना धीरे क्यों बोल रहे हो, अभी लड़ाई करनी होगी तो तेज तेज बोलोगे। हाँ ठीक है, actual path travelled by object, जो एक्चुअल में पाथ ट्रैवल हो रहा है उसकी जो लेंथ है उसको क्या बोलेंगे? डिस्टेंस। और डिस्प्लेसमेंट क्या है? शॉर्टेस्ट, आपके घर से आपके स्कूल डायरेक्ट सीधी लाइन जो है उसको अपन क्या बोलेंगे? डिस्प्लेसमेंट। शॉर्टेस्ट पाथ, सबसे छोटा पाथ यही बनेगा, और कोई अच्छा इससे और छोटा पाथ हो सकता है क्या? हाँ प्लीज ब्लैक होल और वार्म होल मत लाना कि डॉक्टर स्ट्रेंज का यहाँ वार्म होल क्रिएट करेंगे एक मिनट में वहाँ, है ना, तो वो नहीं लाने बोल रहा हूं मैं यहाँ पर, नॉर्मल फिजिक्स की बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे छोटा पाथ यहाँ से और यहाँ के बीच का यही लाइन होगी, यस और नो, है ना। तो ये जो सबसे शॉर्टेस्ट पाथ है किसी भी इनिशियल, ये इनिशियल पॉइंट था, और ये फाइनल, फाइनल पोजीशन है ना ये, और ये कैसी पोजीशन है? इनिशियल। इनिशियल मतलब स्टार्टिंग की, स्टार्टिंग में जो है इनिशियल, स्टार्ट जहां से कर रहे हैं, है ना। और ये कौन सी है? फाइनल। तो इनिशियल और फाइनल के बीच में जो शॉर्टेस्ट रास्ता है, शॉर्टेस्ट मतलब स्ट्रेट लाइन जो उन दोनों को ज्वाइन कर रहा है, उसको अपन क्या बोलेंगे? डिस्प्लेसमेंट। तो एक तो ये डिफरेंस हो गया, the actual length of the path covered by object is distance, the shortest distance between initial and final point is called displacement. तो ये डिफरेंस अगर आएगा डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का, तो पहला तो डेफिनेशन हो गया, ठीक है, पहला क्या हो गया? डेफिनेशन। सेकेंड, डिस्टेंस क्या होता है? स्केलर, और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? वेक्टर। क्योंकि डिस्टेंस से सिर्फ पूछना पड़ता है कितना, और डिस्प्लेसमेंट में क्या पूछना पड़ता है? कितना और कहां। वेरी गुड। चलो अब डिस्टेंस जो है, अगर कोई ऑब्जेक्ट चला है तो डिस्टेंस जीरो नहीं हो सकता। अगर आपने घर से गाड़ी निकाल ली तो डिस्टेंस किया है ट्रैवल कुछ ना कुछ, है ना, बट डिस्प्लेसमेंट क्या है वो जीरो हो सकता है। मान लो जिस पॉइंट से मैं स्टार्ट किया, घूम फिर के वापस उसी पॉइंट में आ जाऊंगा, तो शॉर्टेस्ट पाथ कितना हो गया? जीरो। अरे स्टार्टिंग भी यहीं से, एंड भी यहीं से। किसी कोई एक पॉइंट था, इस एक पॉइंट से चालू करके घूम फिर के वापस वहीं आ गया, तो ये दोनों सेम पॉइंट के बीच की दूरी कितनी होगी? जीरो। आप घर से गाड़ी निकाले, पूरा Surajpur हंड के वापस, हाँ, अपने घर में, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया? जीरो। तो डिस्टेंस जो है वो जीरो नहीं हो सकता, लेकिन जो डिस्प्लेसमेंट है वो जीरो हो सकता है। हाँ, दोनों की एसआई यूनिट कितनी है? मीटर। दूरी को किसमें नापते हैं? मीटर। तो चाहे डिस्टेंस हो चाहे डिस्प्लेसमेंट, दोनों का एसआई यूनिट क्या होगा? मीटर। चलो, डिस्टेंस जो है वो नेगेटिव नहीं हो सकता। जो दूरी आपने चली एक्चुअल पाथ, वो कभी नेगेटिव हो सकता है क्या? नहीं। लेकिन डिस्प्लेसमेंट जीरो, पॉजिटिव, नेगेटिव सब हो सकता है। आप बोलोगे कैसे? अरे भैया अगर मैंने इस डायरेक्शन को पॉजिटिव माना है और अगर मैं सच में इधर जा रहा हूं तो आप डिस्प्लेसमेंट क्या बोलोगे? पॉजिटिव। लेकिन मैं इधर जा रहा हूं तो आप क्या बोलोगे? नेगेटिव। तो displacement can be positive, negative and zero, whereas distance is always positive. चलो लिखो फटाक से, इसको लिखो, फिर आज की क्लास की छुट्टी तुम होगी। चलो ठीक है, इस चैप्टर को आपके लेक्चर को आगे कंटिन्यू करेंगे कल। ये मैं आज का रिकॉर्डेड आपका अपलोड कर देता हूं अभी, है ना। अपने फ्रेंड्स लोगों को शेयर कर देना, बोल देना जितना जल्दी हो सके ज्वाइन अगर करना है तो कर ले, या तो मत ही करें। मैं रिपीट नहीं करूंगा, मैं पहले बता दे रहा हूं मैं कोई भी चीज, ठीक है।
आज का वो नोट तो बता।
चलो एंड करते हैं आज की क्लास, फिर मिलेंगे अगली क्लास में।